हाय एवरीवन, सो आज हम बात करने वाले हैं shark tank india में जो शार्क यानी कि जजेस बन के आ रहे हैं अनुपम मित्तल, तो इनके business model के बारे में आज हम बात करने वाले हैं, जिसका नाम है shaadi dot com. Shaadi dot com online matrimonial platform, जहाँ पे मैच मेकिंग शादीज होती हैं, लाइफ पार्टनर्स जहाँ पे ढूंढते हैं। तो उस टाइम मैंने अपने वीडियो में बताया था जब वो जजेस बन के आ रहे थे shark tank india में, ब्रीफ में थोड़ा बताया था, लेकिन आज हम पूरे मॉडल में बात करने वाले हैं, जो कि आप जानेंगे तो आपको थोड़ा समझ में आएगा कि इनका business model क्या है। Because आप अगर shark tank india में अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है, अगर सोच रहे हैं जाने के बारे में, या फिर जो भी है, अगर आप उनका ये शो देख रहे हैं एज अ जजेस, उनको आप देख रहे हैं, तो आपके माइंड में रहेगा कि shaadi dot com का ये मॉडल है, ठीक है। तो founder and CEO Anupam Mittal, Anupam Mittal की स्टार्टिंग shaadi dot com की कैसे हुई थी? सिंस 1996 में बहुत से लोग का ट्रस्ट था इस प्लेटफॉर्म के ऊपर में, लोग पसंद करते थे इसको। तो आखिरकार ये स्टार्ट कैसे हुई थी और फिर ये business model का बना कैसे था, उनके माइंड में ये आइडिया कैसे आया था, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। और कैसे पहला नाम कौन सा था, फिर उसके बाद दूसरा नाम कैसे चेंज हुआ, रीब्रांडिंग कैसे हुआ, सभी के ऊपर बात करने वाले हैं हम। लेकिन वीडियो में आप कंटिन्यू बने रहिएगा और चैनल पे अगर पहली बार आए तो चैनल को subscribe तो ज़रूर ही करिएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। बात है 1997 की, जब उनका ये ब्रांड लॉन्च हुआ था as a sagai dot com. ये हुआ कैसे था? तो ऑफिस में अनुपम मित्तल और उनके फादर बैठे हुए थे एक ऑफिस में, ठीक है। वहाँ पे दूसरे अनुपम मित्तल के फ्रेंड भी आए थे वहाँ पे। उसके बाद इन तीनों में बात चल रहा था कि हमारे यहाँ पे ट्रेडिशनल एक मेथड चलता है शादी करने का और मैच मेकिंग का, ठीक है। किसी से अगर किसी को शादी करना है तो वो जो ऑड एक पुराना हिस्ट्रिकल हिस्टोरिकल जो एक होता है, एक विंटेज स्टाइल जो होता है पुराना वाला, वही चलता है। तो इसको कैसे हम निखा, मतलब सही से एक वेल प्लेटफॉर्म कैसे बनाएं, इसको निखारे कैसे, उभारे कैसे, लोग को दिखाए कैसे कि भैया अब एक नया मॉडल मार्केट में भी आ रहा है, आप उसको ही यूज़ कर सकते हो ऑनलाइन तरीके से शादी करने के मेथड को, ठीक है। तो हुआ ये कि उस टाइम ऑफिस में तीनों डिस्कस कर रहे थे, तो बात ही बात में जो अनुपम मित्तल के दोस्त ने ये बताया कि ये शादी का एक जो आइडिया है इस पर काम करना चाहिए, बहुत अच्छा आइडिया है। तो वहीं पे अनुपम मित्तल के माइंड में ये हिंट कर गया आइडिया कि शादी का एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहाँ पे लोग आएंगे और अपनी डिटेल्स डालेंगे, साथ शादी वहाँ पे कर सकते हैं। तो उनके माइंड में हिंट किया ये आइडिया, तो उसके बाद इन्होंने सोचा इसको करने के बारे में। तो बात है 1997 की, जब इन्होंने स्टार्ट किया sagai dot com. Sagai dot com एक ऐसा प्लेटफॉर्म उस टाइम इन्होंने बनाया था जहाँ पे इंगेजमेंट करवाते थे वो अपने प्लेटफॉर्म पे। इंगेजमेंट जो सगाई होती है, आप जानते हैं, जो इंगेजमेंट रिंग पहनाने वाला जो कार्यक्रम जो होता है, वो वाला कार्यक्रम के बारे में इन लोगों ने सोचा कि हम वो कराएंगे, ठीक है, sagai dot com के नाम से। तो वो चल रहा था, ठीक है। तो चलते चलते क्या हुआ कि उसके अंदर अनुपम मित्तल ने काफ़ी सारा पैसा लगाया, बहुत सारा पैसा लगाया, ठीक है, लेकिन उसके उस कुछ बेनिफिट नहीं आ रहा था वहाँ से, बहुत पैसा लगाने के बाद में। तो फिर क्या हुआ कि ये जॉब करते थे यूएस में, यूएस में जॉब करते थे। तो जब sagai dot com इन्होंने लॉन्च किया था, तो उसके बाद जब उन्होंने बहुत सारा पैसा लगा दिया और उनका प्लेटफॉर्म उतना मतलब कि उन्हें लग रहा था कि यार ये सिर्फ इंगेजमेंट के लिए हो रहा है, हमें एक प्रॉपर एक शादी के लिए सब बनाना चाहिए। तो उसके बाद में इन्होंने 1999 में shaadi dot com रीब्रांडिंग किया इस नेम से, shaadi dot com के नेम से, और sagai dot com को हटा दिया 1999 में, ठीक है। उसके ये चले गए थे यूएस, यूएस में ये जॉब करते थे, ठीक है। तो यूएस में जॉब करते थे, काफ़ी सारा पैसा इन्होंने अपने ब्रांड पे लगा दिया था, लेकिन उतना फोकस नहीं कर पा रहे थे because ये जॉब भी कर रहे थे। तो 2001 की बात है, 2001 में ये इंडिया आ गए, अपना जॉब अब छोड़ छाड़ के सारा कुछ यूएस में छोड़ छाड़ के वो इंडिया आ गए और पूरा फोकस करने लगे shaadi dot com के ऊपर में, जो रीब्रांडिंग उन्होंने किया था। तो उनका बहुत पैसा लग गया था, तो उन पर फोकस करने लगे कि इसको कैसे हम अच्छा बना सके। उसके सक्सेसफुल बनाने के पीछे वो लग गए कि shaadi dot com को हमें सक्सेसफुल बनाना है। अपना उन्होंने काम करना स्टार्ट कर दिया। इनके माइंड में ये मॉडल कैसे आया? 2008 की बात है, जो वर्ल्ड्स में लीडिंग एक ऐसा ऑनलाइन मैट्रिमोनियल प्लेटफॉर्म बन गया था जो कि एशियंस के लिए जाना जाता है, एशियंस के लिए। फिर इनका ये कहना था कि हमारे इंडिया में वन बिलियन मैच मेकिंग, शादी मैच मेकिंग का जो मार्केट है वो वन बिलियन, जिसमें से ये लोग अभी काम कर रहे हैं, फोर्टी परसेंट इन्होंने होल्ड कर रखा है, चालीस परसेंट ये पूरा कर रहे हैं, लेकिन वन बिलियन का मैच मेकिंग है। तो उनके माइंड में ये थॉट था कि इसे हमें कवर करना है। तो बात ये है कि इनके माइंड में ये मॉडल कैसे आया कि हमें इंटरनेट के ऊपर शादी करवाना होगा कुछ अलग डिज़ाइन से। तो 1995 की बात है, 1995 की और 1996 की, जब इंटरनेट का कहानी चल रहा था, थोड़ा स्टार्टिंग हो रहा था, लोग मोबाइल यूज़ कर रहे थे उस टाइम की, तो इनके माइंड में ये आया कि हमें एक ऐसा business model बनाना चाहिए, एक ऐसा business model जो कि इंटरनेट के ऊपर हम शादी करवाएंगे, एक ऐसा स्टार्टअप होगा हमारा। उस टाइम की बात है, क्योंकि उस टाइम बूस्ट कर रहा था ये इंटरनेट और मोबाइल, तो उन्होंने के, उनके माइंड में ये आया, तो फिर उसके पीछे काम करने का उन्होंने सोचा और फिर स्टार्ट किया। लेकिन फिर भी अभी तो क्या है कि hundreds and thousands of people हैं जो कि shaadi dot com में शादी करने आते हैं और करके सक्सेसफुल जाते भी हैं, जिसे भी अपना लाइफ लाइफ पार्टनर चाहिए होता है, ठीक है। या बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि अब भरोसा कर रहे हैं। बहुत सारे पेरेंट्स सोचते थे कि नहीं यार ये कैसा स्टार्टअप है जिसके ऊपर हम शादी कराएंगे, तो इनका पेन पॉइंट भी बहुत बीच में आया था। तो इनिशियल लेवल जब इन्होंने स्टार्ट किया था अपने इस स्टार्टअप को, कह सकते हैं आप ब्रांड को अपना, तो इनको आखिरकार दिक्कतें क्या क्या आ रही थी, पेन पॉइंट्स क्या क्या हैं आ रही थी इनको, तो इसके ऊपर पहले बात करते हैं। तो इनिशियल लेवल पे जब इन्होंने सबको बोला कि एक हमारा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हम शादी कराएंगे, ठीक है, स्टार्टअप है हमारा, उस पर हम काम कर रहे हैं, तो बहुत सारे लोग ना इस पर ट्रस्ट नहीं करते थे, क्योंकि वो एक जो पुराना तरीका था, जानते ही आप पुराने तरीकों में कि एक घर से दूसरे घर पर लोग जाते हैं रिश्ते लेके, है ना, वो एकदम फिजिकली वाला जो ऑफलाइन वाला काम होता है, वो ऑफलाइन वाला काम करने में लोग ज़्यादा इंटरेस्टेड होते थे, है ना। ब्रांड जब लॉन्च हुई थी, ठीक है, तो उस टाइम लोग उतना बिलीव नहीं कर रहे थे। लोग कहते यार कैसा प्लेटफॉर्म है, इस पर कैसे शादी होगा, ये कैसा स्टार्टअप है। लोग बिल्कुल बिलीव नहीं कर रहे थे लड़की के माँ बाप या फिर लड़की के माँ बाप की ऑनलाइन जाके कैसे प्लेटफॉर्म पर कैसे होगा ये, ठीक है, और कैसे बिलीव करें इसके ऊपर। तो बहुत इनको दिक्कत आ रही थी इस चीज़ के अंदर में। फिर उसके बाद जब ये एम्प्लॉयमेंट हायर करने के लिए जाते थे मार्केट में कि हमें एक एम्प्लॉयज़ चाहिए हमारे प्लेटफॉर्म पे काम करने के लिए, तो उस टाइम भी लोग समझ नहीं पाते थे इनके प्लेटफॉर्म को। जैसे ही किसी को हायर करने के लिए बोलते हैं, इंटरव्यू लेने के लिए, तो लोग बोलते हैं काम क्या करना होगा, तो वो बता नहीं पाया था कि भैया ऐसा एक हमारा प्लेटफॉर्म है जिस पे हम शादी कराएंगे, इस पर प्रोफाइल डलेगा। तो पहले लोग समझ नहीं पाते थे कि shaadi dot com शादी कराएगा ऑनलाइन, कैसे लिस्टिंग होगी इसकी, कैसे इस पर काम होगा, लोग समझते नहीं थे। तो बहुत इनको डिफिकल्टीज आने लगी एम्प्लॉय को हायर करने में, लेकिन फिर भी करना तो है ही, कुछ अलग अलग करना है तो तो वो फिर भी हायर किया उन्होंने और उस टाइम काम करना स्टार्ट करते थे। लेकिन आज की डेट की बात है ये कि shaadi dot com एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन गया है जिसके ऊपर मंथली 1.5 मिलियन एक्टिव यूज़र्स आते हैं। 1.5 मिलियन एक्टिव यूज़र्स मंथली अगर बात करें तो हर दिन 12 से 15 हज़ार का साइनअप होता है, फ्री रजिस्ट्रेशन होता है हर दिन। सोच लीजिए कितनी बड़ी बात है ये। अगर हम बात करें एम्प्लॉय अब कितने काम कर रहे हैं उनके पास, तो अभी के टाइम में थ्री हंड्रेड नाइन्टी फोर एम्प्लॉयज़ हैं, एक्टिव एम्प्लॉयज़ जो काम कर रहे हैं उनके ऊपर। तो अब हम इस पे बात करते हैं कि आखिरकार ये रेवेन्यूज़ कैसे जनरेट करते हैं। रेवेन्यूज़, सभी को रेवेन्यू चाहिए, पैसा चाहिए भाई अपने स्टार्टअप से, जो भी बिजनेस कर रहे हैं। तो इनका रेवेन्यू बेस ये है कि पहले इनका ये मॉडल है कि कोई भी लड़का हो लड़की हो, जब उनके प्लेटफॉर्म पे आएगा तो मैच मेकिंग के लिए, पार्टनर ढूंढने के लिए आएगा, तो रजिस्ट्रेशन तो फ्री होगा, फ्री ऑफ कॉस्ट आके रजिस्टर कर लो इसके अंदर, ठीक है।
तो जब ये लड़का या लड़की उसके ऊपर प्लेटफॉर्म पे डिटेल डालेगा, अपना हाइट डालेगा, अपना फ़ोटो डालेगा, अपना कलर डालेगा स्किन का, फैट है, मतलब पूरा एक डिस्क्रिप्शन डालेगा अपना, तो वो जाएगा shaadi dot com के बैकएंड पे। उसको अप्रूव करने पे चार से पाँच घंटे का टाइम लगता है। और ये देखा जाता है कि ये फेक मैच मेकिंग तो नहीं हो रहा है, प्रोफाइल फेक तो इन्होंने अकाउंट ही बना रखा है या फेक डिटेल तो डाल नहीं रखा है। तो इनका एक अमेजन का सॉफ्टवेयर है जिसमें एआई टेक्नोलॉजी पे काम करते हैं, मशीन लर्निंग पे, जो कि देख लेती है कि फेक है या रियल है किसी का भी आईडी जो है, किसी का भी डिटेल, तो वो एक पकड़ लेती है एआई बेस पे। तो पहले क्या होता है, सारे डिटेल डालेंगे, लड़का हो लड़की हो, तो आपके मैच के हिसाब से दूसरे का मैच कंपेयर किया जाएगा, उसको शो किया जाएगा न्यू फीड्स पे कि एक नया मैच आया है। जो भी नया मैच अगर देखता है कि हाँ यार मुझे ये लड़की पसंद आया या फिर लड़का पसंद आ रहा है, कंपेयर मैच करेगा, तो उसका पूरा डिटेल जानने के लिए, फिर उससे मिलने के लिए इसके पैकेजेस बने हुए हैं। पैकेजेस जैसे सब्सक्रिप्शन होता है, ठीक है। तो इस पैकेजेस में क्या होगा, आपको सब्सक्रिप्शन जैसे लेते हैं तो आपको प्रीमियम पैकेज लेना पड़ेगा पूरा प्रोफाइल खोलने के लिए, पूरा डिटेल और अच्छा जानने के लिए। तो वहाँ पे प्रीमियम पैकेज बने हुए हैं, स्लॉट्स बने हुए हैं। आपको बारह महीने के लेना है, छः महीने के लेना है, ठीक है, आपको प्रीमियम लेना है, और भी इनके पैकेजेस हैं, उसको लेना होगा यूज़र्स को। तो यो जो यूज़र पैकेज लेगा, वो जो पैसा होगा वो जाएगा अनुपम मित्तल के स्टार्टअप यानी shaadi dot com को, वहाँ से वो अर्न करेंगे। रजिस्ट्रेशन फ्री कर लोगे आप, लेकिन बाद में और डिटेल जानना होगा आपको, तो उसके लिए एक एक अमाउंट लगेगा, एक पैकेज लेना पड़ेगा प्रीमियम, अगर फुल डिटेल चाहते हो लेना, उसके और आगे स्टेप बढ़ाना है आपको, ठीक है। फ्री में तो मिलेगा नहीं आपको ना, क्योंकि ये आ, मतलब कि दुनिया में एक वर्ल्ड्स का एक ऐसा बेस्ट प्लेटफॉर्म बन चुका है जहाँ पे आ, लोग बिलीव करते हैं मैच मेकिंग में। आप लाइफ पार्टनर फ्रेंड बनाते हैं कुछ भी, तो एक बिलीव करते हैं, तो आपको पैसा पे करना होगा महीने का, ठीक है। अब हम बात करते हैं shaadi dot com जो है ये कहाँ कहाँ इनके सेंटर्स हैं। तो इंडिया में सत्तर सेवेंटी सिटीज़ में इनके सेंटर्स हैं। अगर बात करें इनका हेडक्वार्टर यानी कि मेन सेंटर किधर है, जहाँ हेडक्वार्टर, तो वो है इनका मुंबई में, मुंबई बेस्ड, मुंबई में है। और इनका एक मतलब कि मार्केटिंग का जो स्टाइल है वो भी थोड़ा चेंज है, डिफरेंट है। कैसे है, तो शादी का इनका प्लेटफॉर्म है जहाँ पे इतने सारे मिलियन लोगों ने शादी कर लिया है सक्सेसफुली, थाउजेंड हंड्रेड्स पीपल ने बिलीव दिखाया है। इस स्टार्टअप जो लोग नहीं बिलीव दिखाते थे, डरते थे कि ये स्टार्टअप के पे शादी कैसे होगी, वो आज बिलीव दिखा रहे हैं और ट्रस्ट कर रहे हैं। वहाँ से कितनी जोड़ियाँ बनी हैं, अगर आप भी चाहते हैं तो बना सकते हैं वहाँ पे जोड़ियाँ जाके shaadi dot com के ऊपर में। अभी एड्स भी काफ़ी फास्टली आ रहे हैं और shark tank india में भी देखने को मिलेगा आपको अनुपम मित्तल का कमाल, ठीक है, ये तो है। लेकिन इनका शादी से रिलेटेड पूरा प्लेटफॉर्म है तो इनका स्ट्रैटेजी तो थोड़ा डिफरेंट होगा ना। तो ये क्या करते हैं कि फेसबुक के ऊपर में ग्रुप बनाते हैं, पेजेस बनाते हैं, उसके ऊपर शादी से रिलेटेड चीज़ें पे, टॉपिक्स पे बात करते हैं। लाइक कैसे, तो डाउरीज जानते हैं आप, दहेज कितना बड़ा एक बड़ा चीज़ है दहेज, जो कि लिया जाता है बहुत सारे ऐसे जगह है, स्टेट है, सिटी है बोल सकते हैं, लेते हैं वहाँ पर बहुत सारे दहेज लेते हैं, डिमांड करते हैं। तो डॉरीज़ के ऊपर में डिस्कस होता है पेजेस के ऊपर मार्केटिंग, तो बहुत सारे लोग आते हैं, ज्वाइन करते हैं, उस पर इंटरेक्शन होता है लोगों का, कमेंट्स में बात करते हैं लोगों की, गलत है सही है, गलत है सही है। तो इसके लिए स्ट्रैटेजी उनका ये काम करता है और लोग इसे शेयर करते हैं। और जितने लोग आते हैं इस चीज़, इस मैटर पे बात करते हैं, क्योंकि वो हाईलाइट हाईलाइटेड मैटर है इंडिया में, डॉरी जो है बहुत हाईलाइटेड, तो उसे बात करते हैं तो इनका मार्केटिंग वहाँ से बहुत अच्छा होता है, ठीक है। तो shaadi dot com का मॉडल मैंने बता दिया आपको, और shaadi dot com कैसे अर्न करती है ये बता दिया आपको। अर्न करने का तरीका, वो पैकेजेस जो प्रीमियम पैकेजेस लेते हैं, ठीक है, वहाँ से अर्न करते हैं लोग। डाउनलोड्स काफ़ी है, मिलियन यूज़र्स हैं, एक्टिव यूज़र्स हैं, साइनअप्स फ्री में होते हैं, ठीक है, फ्री में आप कर सकते हैं, लेकिन पैसा अर्न करने का वो तरीका है। मॉडल कैसे हुआ था, इंटरनेट पर शादी कराना है, तो शादी का एक अलग प्लेटफॉर्म अभी तो काफ़ी सारे आ गए हैं, लेकिन उस टाइम का मेन ब्रांड था ये, और अभी भी लोग इस पर ट्रस्ट दिखाते हैं, यहाँ से अच्छी अच्छी जोड़ियाँ बनती हैं, ठीक है। चालू कब हुआ था सब कुछ बता दिया मैंने आपको। तो अब ये मत बोलना कि आपने रेवेन्यू नहीं बताया, मॉडल क्या होता है, ठीक है, सब मैंने बता दिया है। आप वीडियो को सही से देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा। तो अब ये shark tank india में अनुपम मित्तल आ रहे हैं एज अ जज बन के, तो आपको इनका कमाल वहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यही था आज का वीडियो, shaadi dot com का business model, अर्निंग कैसे करते हैं, कब लॉन्च हुई थी, रीब्रांडिंग, लोगों ने कैसे बिलीव किया, सब कुछ, ठीक है। तो अगर चैनल पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा गाइज, और शेयर करिएगा अपने सारे फ्रेंड्स एंड फैमिली में। तो बस यही था आज का वीडियो, मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। This is Aadarsh and you are watching business skills, Aadarsh Singh signing off.